Hello friends, welcome back to my channel. आज हम कर रहे हैं क्लास टू का इंग्लिश का chapter number five, thegreatbearandthelittlebear. Okay, इस चैप्टर को हम ध्यान से पढ़ेंगे, हर एक वर्ड का मीनिंग हम देखेंगे और चैप्टर को बहुत ज़्यादा ध्यान से पढ़ेंगे, जिससे कि जब हमारे एग्जाम्स हों तो चैप्टर हमें याद रहे, जिससे कि हम जब भी क्वेश्चन आंसर्स हों, हमारे फिल द ब्लैंक्स हो, राइट रॉन्ग हो, और तो हमें अगर चैप्टर अच्छे से याद होगा तो क्या होता है, हम इजीली अपने एग्जाम्स में उनको कर पाते हैं और हमें जल्दी questionanswer याद भी हो जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Once upon a time there lived a beautiful woman in Greece. Okay, once upon a time यानी कि एक समय की बात है, there lived a beautiful woman. Beautiful woman means क्या होता है, बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारी सी वुमन रहती थी इन ग्रीस। ग्रीस में जो है एक बहुत सुंदर, बहुत प्यारी सी वुमन रहती थी। हर नेम वाज कैलिस्टो। उसका नाम जो था वो क्या था, कैलिस्टो। उसका नाम कैलिस्टो था। She had a son named Arcas. She had a son, उसका एक बेटा था नेम्ड आर्कस, जिसका नाम आर्कस था। She was very happy looking after and playing with him. She was very happy, वो बहुत खुश थी। Looking after, looking after means उसकी देखभाल करके, उसका ध्यान रखकर वो बहुत खुश थी, और प्लेइंग विद हिम, उसके साथ में खेलकर वो बहुत खुश थी। However, her happiness was not going to last. However, हालांकि her happiness was not going to last, उसकी जो खुशी थी वो बहुत लंबे समय तक नहीं चल पाई। Many people were jealous of Callisto. Many people मतलब बहुत सारे लोग, है ना, मैनी पीपल बहुत सारे लोग, वर जेलस, जेलस मीन्स घृणा करते थे या उससे जलते थे, उससे उनको जलन होती थी। ऑफ कैलिस्टो, कैलिस्टो से वो बहुत ज़्यादा जलते थे। क्यों जलते थे? क्योंकि कैलिस्टो बहुत ब्यूटीफुल थी और वो बहुत खुश रहती थी अपने बेटे के साथ में, है ना। So they went to a goddess and said to her. They went, went means क्या होता है, गए, वे गए टू द गॉडेस, जो वो गॉडेस थी यानी कि गॉडेस मीन्स देवी, वो देवी के पास गए और उनसे जाकर के उन्होंने कहा, ब्यूटीफुल गॉडेस यानी कि सुंदर देवी, Callisto says she is more beautiful than you. Callisto बोलती है या कैलिस्टो कहती है कि वह आपसे बहुत ज़्यादा सुंदर है, मोर देन ब्यूटीफुल ना, यानी कि आपसे बहुत सुंदर है। द गॉडेस वाज फ्यूरियस, और जो गॉडेस थी उनको गुस्सा आ गया। वो कैसे हो गई, वो बहुत ज़्यादा क्रोध में आ गई, वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गई। She cursed Callisto and change her into a bear. She cursed, cursed means क्या होता है, शापित, किसी को श्राप देना, ठीक है। She cursed Callisto, उन्होंने कैलिस्टो को श्राप दिया, and change her into a bear, और उसको एक भालू में, बेयर मीन्स क्या होता है, भालू, है ना, उसको एक भालू में चेंज कर दिया। चेंज मीन्स क्या होता है, बदल देना, उसको एक भालू के रूप में उन्होंने बदल दिया। Callisto's hand and feet change into paw with sharp claws, ठीक है।
Callisto जो थी, कैलिस्टो के हाथ और पैर जो थे वो कैसे होने लगे, उसके जो पाँव थे, जो उसके हैंड थे और जो उसके पैर थे वो कैसे होने लगे, पाँव विद शार्प क्लोज, यानी कि जैसे एकदम किसी जानवर के पंजे होते हैं ना, हाथ के पंजे को बोलते हैं पाँव एंड पैर के पंजे को क्या बोलते हैं, क्लोज, तो वो उसमें चेंज हो गए। Her sweet voice become a savage growl. Her sweet voice, उसकी जो प्यारी मीठी सी जो वाणी थी, जो उसकी आवाज़ थी, वो कैसी हो गई, वो सेवेज ग्राउल, यानी कि वो बर्बर, मतलब बहुत ज़्यादा खराब सी हो गई, बहुत बेकार आवाज़ हो गई। क्योंकि जब जानवर कैसे दहाड़ता है तो उसकी आवाज़ कैसी होती है, बहुत बर्बर होती है, बहुत गड़गड़ाहट वाली होती है ना, उसकी आवाज़ में बहुत मीठापन नहीं होता। बट कैलिस्टो की आवाज़ में था तो उसकी आवाज़ भी उन्होंने जो है चेंज कर दी, उसकी आवाज़ भी बदल गई क्योंकि वो भालू बन गई थी, तो हाँ, भालू जैसी ही मोटी सी भारी सी सेवेज ग्रोल उसकी वॉइस हो गई। Her mouth was filled with terrible teeth, उसके जो माउथ था वो पूरा भर गया। फिल्ड मीन्स क्या होता है, भरना, ठीक है, भर गया विद टेरिबल, मतलब टेरिबल मीन्स कैसे डरावने दांत बिल्कुल हो गए उसके। And her dedicated jaw become rough and powerful. Dedicated means क्या होता है, डेडिकेटेड मीन्स होता है जो बहुत ही नाजुक, बहुत ही प्यारी सी जो चीज़ थी, जो उसकी जौ थी, जौ मीन्स उसका जबड़ा जो था ना, मुंह में जो हमारे दांत होते हैं ना, पूरा का पूरा उस, उसको हम क्या बोलते हैं, जबड़ा। तो वो कैसा हो गया, वो एकदम रफ हो गया और बहुत पावरफुल, बहुत ही स्ट्रॉन्ग जैसा हो गया, जैसे किसी जानवर का होता है, है ना। देन उसके बाद में the big black bear moved heavily towards her son Arcas. The big black, एक बड़ा और काला, बेयर भालू, मूव्ड, मूव्ड मीन्स बड़ा या मुड़ा, हेवीली बहुत ज़ोरों से, बहुत हैवीली भारी सा जो है, टुवर्ड्स हर सन, उसके बेटे की ओर बढ़ा, बहुत ज़ोरों से, बहुत तेज़ी से। ही स्क्रीम्ड, स्क्रीम्ड मीन्स क्या होता है, चिल्लाना, है ना। स्क्रीम्ड हमने पहले भी पढ़ा था ना एक और चैप्टर के अंदर। So he screamed in terror. Terror means क्या होता है बताइए, टेरर मीन्स क्या होता है। टेरर का मीनिंग आप सबको मैंने याद करवाया था ना पहले एक और चैप्टर के अंदर। टेरर मीन्स आतंक, ठीक है, बहुत, या फिर हम बोलेंगे घबराहट, डर के साथ में बहुत ज़्यादा आतंक जब हो जाता है ना, बहुत गंदा काम जब कभी भी हो रहा होता है तो हम उसको बोलते हैं टेरर, ठीक है। ही स्क्रीम्ड इन टेरर, वो डर से, वो आतंक से घबराने लगा। Then the beautiful wood fairies come and rushed away with Arcas. Then तब द ब्यूटीफुल वुड फेरी, यानी कि एक जंगल की, वुड मीन्स क्या होता है, जंगल, फेरीज मीन्स क्या होता है आपको पता ही है, परियां ना, एक ब्यूटीफुल सी प्यारी सी जंग, जंगल की रानी, वो परी आती है, सॉरी परी आती है, कम मीन्स आती है, and rushed away with Arcas. Rushed away means यानी कि आर्कस को लेकर के वो जंगल में चली जाती है, ठीक है। Callisto looked like a ferocious bear but she was still gentle and loving.
ठीक है। Callisto was like a ferocious, ferocious means क्या होता है? फेरोसियस मीन्स क्रूर, यानी कि बहुत गंदी, बहुत बेकार सी दिखने वाली हो गई थी बेयर, वो एक क्रूर बेयर हो गई थी, क्रूर भालू हो गई थी। बट लेकिन फिर भी शी वाज स्टिल जेंटल, वो फिर भी बहुत जेंटल यानी कि दयालु थी, एंड लविंग, बहुत ही प्यारी थी। She was afraid of all bears, वो सब बेयर से, अफ्रेड मीन्स क्या होता है? डरना, ठीक है, अफ्रेड, वो सब बेयर जितने भी भालू थे जो उस जंगल के अंदर थे उनसे डरती थी। एंड अदर वाइल्ड एनिमल्स, और जो दूसरे, अदर मीन्स क्या होता है? दूसरे वाइल्ड एनिमल्स थे वो उनसे भी डरती थी। She run away from hunters, वो जो हंटर्स थे, हंटर मीन्स क्या होता है? शिकारी, ठीक है, जो शिकार करने आती है ना जंगल में। She run away from hunters, वो हंटर्स से दूर भाग गई। एंड देयर डॉग्स टू, और वो उनके डॉग से भी, जो उनके कुत्ते थे उनसे भी दूर भाग गई। सो, इस वाली चैप्टर में हमने कितने न्यू वर्ड्स मीनिंग्स देखे हैं, आप देखिए। ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल मीन्स सुंदर, ठीक है। नेक्स्ट हमने देखा था इसमें looking after, however, however means हालांकि, जेलस मीन्स चिढ़ना या क्या नाम है ईर्ष्या करना, ठीक है। फ्यूरियस मीन्स, फ्यूरियस मीन्स क्या होता है? क्रोधित होना, क्रोध करना। आर्कस सॉरी कर्स्ड मीन्स, कर्स्ड मीन्स होता है श्राप देना किसी को या किसी को शापित करना। चेंज मीन्स बदल देना, ठीक है। सेवेज ग्रोल मीन्स खराब आवाज़, बहुत ही बेकार सी आवाज़। डेलिकेटेड मीन्स।